ओम नमः शिवाय। आप सभी पर भगवान शिव की कृपा बनी रहे, इसी शुभ मंगल प्रार्थना के साथ में आइए जानते हैं सावन में अगर आप भगवान शिव की उपासना करते हैं तो क्या चढ़ाएं। अगर बुद्धि कमज़ोर हो तो इसमें लिखा है कि शर्करा मिश्रित दूध, माने चीनी शक्कर डालकर दूध भगवान शिव को चढ़ाना चाहिए। इससे बुद्धि बृहस्पति के समान होती है। जब तक दस हजार मंत्र ना हो तब तक चढ़ाए और साथ में ओम नमः शिवाय का जप करता जाए। शरीर में उच्चाटन हो जाए, प्रेम ना रहे, दुख रहे, क्लेश बढ़े तो इससे दूध और शक्कर चढ़ाने से इसमें भी लाभ होता है। शत्रु बहुत परेशान कर रहा हो तो शत्रु को डराने के लिए, शत्रु आप पर हावी ना हो इसके लिए तेल की धारा भगवान शिव को चढ़ानी चाहिए। सुगंधित तेल चढ़ाने से भोग मिलता है। और मधु की धारा यदि कोई शिव को चढ़ाए तो टीबी राजक्षमा रोग दूर होता है। शिव के ऊपर गन्ने का रस चढ़ाया जाए तो संपूर्ण आनंद प्राप्ति की होती है, परंतु अगर हर समय तो नहीं उपलब्ध हो सकता है तो आप गुड़ ही चढ़ाएं। गंगा जल की धारा भोग और मोक्ष दोनों देती हैं। इन सबको महामृत्युंजय मंत्र से चढ़ाना चाहिए और भगवान शिव की विधिवत पूजा करना चाहिए। चमेली का फूल भी भगवान शिव को अति प्रिय माना जाता है। कनेर सफ़ेद भगवान शिव को बहुत ही प्रिय माना जाता है। मूंग भी चढ़ाना चाहिए और ग्यारह ब्राह्मणों को भोजन कराने से इससे आपके जीवन में सुख आता है। काकुन चढ़ाना भी शुभ माना जाता है। राई चढ़ाने से, एक लाख दाने चढ़ाने से शत्रु घातक होता है। अरहर की पत्तियां शिव जी को ये भी चढ़ाना चाहिए। का वो काली मिर्च चढ़ाने से शत्रु का भी नाश होता है। और साथ ही साथ भगवान शिव को हर श्रृंगार का फूल मिले चढ़ाएं, ये लिखा है शिव पुराण में। इससे सुख संपत्ति में वृद्धि होती है। लाए राई का फूल जो होता है वो भी चढ़ाना चाहिए। चंपा और केवड़ा को छोड़कर सारी चीज़ें भगवान शिव को समर्पित की जाती हैं। आप सभी पर भगवान शिव की कृपा बनी रहे। ओम नमः शिवाय।